नमस्ते, प्रणाम, हार्दिक अभिनंदन। आप सुन रहे हैं Sootji Boley। इस वाचक कन्या का नाम इशिता है and welcome to episode five of Seeker Sanjeevani, जहां पर हम आपके बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस को आज एड्रेस करेंगे।
संजीवनी जी ने कहा है, आपके वीडियो बहुत ही ज्ञानवर्धक और रुचकर होते हैं। मेरे मन में एक सवाल है, श्री कृष्ण जी ने नरकासुर से सोलह हज़ार सौ नारियों को मुक्त करके उनसे विवाह किया था, तो मुझे ये कहीं रूपक की तरह लगता है, पर ये क्या कहीं पर इसे जोड़ नहीं पाता हूँ, कृपया मार्गदर्शन करें।
Uh, पहली बात तो I definitely understand कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हमारे जितने भी पुराण हैं उसमें सारी कथाएं जो हैं वो इस तरीके से दी गई हैं कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हमें समझ में नहीं आती। जब तक हम सारे शास्त्रों का अध्ययन एक साथ नहीं करेंगे या एक के बाद एक नहीं करेंगे, तब तक हम ये नहीं समझ पाएंगे कि कौन सी कथा किसके आगे या पीछे आती है। इसी वजह से पुराणों के स्टार्टिंग में हमको पुराणों के लक्षण भी बताए जाते हैं कि कौन से ऋषि कौन से मनवंतर में आए थे, कौन से सप्त ऋषि कौन से मनवंतर में थे, ताकि हम ये पता कर सकें कि कौन सी कथा के आगे या पीछे कोई कथा आती है। ये ऐसी कथा है जो सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रहती है, क्योंकि सबसे पहले कृष्ण भगवान पे यही कहा जाता है कि तुम्हारे भगवान कैसे हैं, सोलह हज़ार सौ रानियाँ हैं उनके पास, तो ये कैसे भगवान हुए। बट ये बात है कि इससे पहले एक छोटी सी कथा थी जिस जिसके बारे में लोगों को थोड़ा सा कम पता है, जो कि ये तब की है जब विष्णु भगवान ने नर नारायण मुनि का अवतार रखा था। तो उस टाइम पर वो बहुत बड़े तपस्वी थे, बहुत ज़्यादा बड़े, और वो बद्रिक आश्रम में रहा करते थे, अपनी तपस्या करा करते थे। एक बार इंद्र, जैसे कि मैं इतने टाइम से आपको बताती हूँ कि इंद्र जो है वो सबकी परीक्षा लेने आते हैं, कौन देवतुल्य है, किसे देवता बनना चाहिए, किसको ऋषि मुनि बनना चाहिए, उनकी तप, उनकी तपस्या का टेस्ट लेते हैं। तो इंद्र ने उनके सामने सोलह हज़ार सौ अप्सराओं को भेजा और उन अप्सराओं को ऐसा घमंड कह सकते हैं, एक अहंकार था अपने रूप का, अपने सौंदर्य का, अपने गायन की विद्या का, कि उनको ऐसा लगा कि ये ऋषि मुनि ये तो तपस्या करते हुए इन्होंने अपना जीवन व्यतीत कर दिया है, इन्हें क्या पता होगा कि सौंदर्य क्या होता है या गायन क्या होता है। तो फिर जैसे ही वो सारी अप्सराएं नर नारायण मुनि के सामने जाती हैं, तो नारायण मुनि के सामने वो जाके एक्सपेक्ट करती हैं कि नारायण मुनि अपनी तपस्या भंग कर देंगे, बट नारायण मुनि खुद विष्णु भगवान, आपको लगता है कि वो अपनी तपस्या भंग कर सकते थे?
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
<laughs> तो इसी वजह से जैसे ही वो सारी अप्सराएं सामने आके खड़ी हुई, नारायण मुनि ने अपने उरु देश को छुआ। जैसे ही उन्होंने अपने उरु देश को छुआ, उरु देश मतलब आपका थाई, जैसे ही उन्होंने अपनी थाई को छुआ, उनके सामने मतलब सोलह हज़ार सौ अप्सराओं के सामने उनकी रियलिटी की, जैसे कि उनकी रियलिटी ये है कि उन्हें सौंदर्य बहुत पसंद है, गायन या फिर नृत्य बहुत पसंद है, उन अप्सराओं की रियलिटी का सबसे सर्वोत्तम रूप उनके सामने खड़ा हो गया, जिनको हम जानते हैं उर्वशी के नाम से।
उर्वशी क्योंकि वो उरु देश को छूकर जन्म हुआ था उनका, उत्पन्न हुई थी वो, वहाँ पे प्रादुर्भाव हुआ था उनका, इसी वजह से उनका नाम उर्वशी हुआ। जैसे ही उन सारी अप्सराओं ने ये देखा कि इन ऋषि की तपस्या कितनी बड़ी है कि इन्होंने हमारी रियलिटी का सर्वोत्तम एग्जाम्पल हमारे सामने बस अपने अंग को छूकर प्रकट कर दिया, तो वो सोलह हजार सौ अप्सराएं उनके सामने नतमस्तक हो गई थी। अब क्योंकि विष्णु भगवान एक मुनि और एक ऋषि के रूप में आए थे इस अवतार में, तो ऑब्वियसली वो पाणी ग्रहण मतलब विवाह नहीं कर सकते थे। इसी वजह से उन्होंने कहा कि तुम मेरी प्रतीक्षा करो, मैं अगले अवतार में तुम्हारा आकर उद्धार करूंगा और तुम्हारी सारी जितनी भी मनोकामनाएं हैं, जो तुम अपना जीवन मेरे को अर्पित कर रही हो, नतमस्तक हो रही हो, मैं तुम सबका ध्यान रखूंगा। अब कमिंग बैक टू कृष्ण भगवान का अवतार, अब क्या हुआ कि जैसे ही कृष्ण भगवान का अवतार हुआ, नरकासुर से उन सारी स्त्रियों को जो प्रताड़ित कर रहा था वो असुर, उन स्त्रियों को उनको छुड़ाया गया। तो उसके बाद उन स्त्रियों ने जैसे ही कृष्ण भगवान को देखा, अब वो स्त्रियां इतनी प्रताड़ित थी कि वो असुर उन पे इतने ज़्यादा शोषण करता था उनका, उनको बंद करके रख रखा था। जैसे ही उनको एक एक सेवियर दिखा कि कृष्ण भगवान आ गए, इन्होंने हमारी सारी प्रताड़ना खत्म कर दी, तो उन्होंने फिर से अपनी पूरा जीवन उनको समर्पित कर दिया। जैसे हम आरती में भी गाते हैं ना कि प्रभु आप ही हमारे स्वामी हो, आप ही सब कुछ हो, हम आपके सेवक हैं, हम आपका सब कुछ है, आप हमारे पिता हो, माता हो। उन्होंने वैसे ही उनको अपना पिता, माता, स्वामी सब कुछ मान लिया और अपना जीवन उनके नाम कर दिया। इसी वजह से ये कहा जाता है कि कृष्ण भगवान की सोलह हजार सौ रानियां थी, क्योंकि उन स्त्रियों ने सब कुछ ही कृष्ण भगवान को मान लिया। तो कृष्ण भगवान तो पूरे मतलब पूरे भव सागर को तारने वाले हैं, वो तो सबके स्वामी हैं वो। और उन्होंने जब उनके इस भाव को एक्सेप्ट किया तो वो ऐसा कहा गया कि सोलह हज़ार एक सौ रानियां हैं, बट एक्चुअल में उसका जो मर्म है, उसके पीछे का जो भाव है, वो बहुत ज़्यादा डीप होता है। तो ये इसका रूपक है और ये इतने डेप्थ में कथा जाती है कि आपको थोड़ा सा करुणा, थोड़ा सा भाव रखना पड़ेगा इस कथा को सुनते हुए, तब आप समझ पाएंगे कि ऐसा क्यों कहा जाता है।
अब हमारा दूसरा प्रश्न है, हर किसी का भगवान को देखने का और समझने का तरीका अलग होता है। जैसे आप भगवान की छोटी से छोटी कथाओं में से इतने गूढ़ अर्थ निकालती हैं। आप शाक्त उपासक हैं यह तो हमें पता है, बट हमें जानना है कि कृष्ण आपके लिए कौन है, ये आपका दृष्टिकोण चाहिए।
<laughs> ओके, सो एक्चुअली बहुत अच्छा क्वेश्चन है जिसने भी पूछा है। इस क्वेश्चन को आंसर करने से पहले मैं ना एक चीज़ शेयर करती हूँ आपके साथ कि थोड़े टाइम पहले जब मैं ऑलमोस्ट अपनी निद्रा में जाने ही वाली थी, मेरे दिमाग में एक थॉट आया कि अचानक से मैंने ये सोचा कि मेरो श्याम खोए गए जाने राम। ठीक है, अचानक से ये लाइन आई और मैं सोचने लगी कि ये लाइन क्यों आई, मैंने ऐसा क्या सोचा कि ये लाइन आई। जब मैंने इस पर बहुत चिंतन किया ना, मैंने एक चीज़ डिसाइफर करी। देखो, कृष्ण भगवान से पहले राम जी आए थे, ठीक है। अगर कृष्ण भगवान के टाइम में जो लोग थे जो उनको भगवान नहीं मानते थे, जो कि ब्रज में रहने वाले लोग कह लो, हस्तिनापुर के लोग कह लो, तो शासन दुर्योधन ही ले लो, जब वो उनको नहीं मानते थे तो उस टाइम पे वो श्री राम को मानते थे क्योंकि उनसे पहले वो आए थे, उन्होंने एक एग्जाम्पल सेट किया था। जब हम श्री राम को देखते हैं ना, श्री राम के राज्य की बातें ऐसी करी जाती हैं कि लोगों के दरवाज़ों में लॉक नहीं हुआ करते थे। राम राज्य इतना सुंदर, इतना सुशोभित था कि किसी को किसी चीज़ से डरने की ज़रूरत ही नहीं थी।
एक उत्कृष्ट राजा की सारी कल्पनाएं जो की जा सकती हैं वो राम राज्य में थी।
जी, राम राज्य में थी। हर चीज़ इतनी ज़्यादा सेफ थी, इतनी साउंड थी और ऐसा समझ लीजिए कि आप जितना भी सात्विक समझ सकते हो एक राज्य में, उतना सतव उस राज्य में था, ठीक है। पर जब हम उस बारे में सोचते हैं और जब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, जब राज्य ऐसे हो गए जिनके जो पोषण करने वाले राजा हैं वही शोषण करने वाले बन गए, तो लोग इतना ज़्यादा घबरा गए कि अब क्या करना है, कैसे करना है। तो जो ये वाली चीज़ जो राम जी के राज्य से चली आ रही थी कि लोग बहुत साउंड और सेफ फील कर रहे हैं, वो धीरे धीरे जाके भटकने लगे थे। सिमिलरली मैं मैंने ये सब क्यों सुना है मैं आपको बताती हूँ कि जब इस पॉइंट पे मैं अपने पूरे दिन में सिर्फ और सिर्फ अध्ययन करती हूँ अपने शास्त्रों का, तो मेरे शास्त्र मुझको है ना सब कुछ वाइट और ब्लैक के तरीके से समझाते हैं कि धर्म ये है, अधर्म ये है, सब कुछ है ना बहुत कड़ी तरीके से कैटेगराइज हो जाता है लाइफ में। बट जिस संसार में हम रह रहे हैं उसमें ये ब्लैक और वाइट की चीज़ को अप्लाई करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। वहाँ पर मेरे लिए कृष्ण भगवान एंटर करते हैं। जो सत है जब वो सतरंगी बनता है तब ये सृष्टि बनती है, और कृष्ण भगवान उस ब्लैक और वाइट के बीच के सतरंगी हैं जो कि हमें हर परिस्थिति में सही गलत को थोड़ा सा मेंड करना समझाते हैं ताकि हम इस समाज में रह सकें, ताकि हम हताश ना हो। क्योंकि अगर हम अपने मॉरल्स को इतना टाइट कर लेंगे तो हताशा सिर्फ हमें होगी, क्योंकि हम दूसरों से एक्सपेक्ट करेंगे। हर किसी के लिए किसी से एक्सपेक्टेशन ख़त्म करना, हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि कोई इस बात को फॉलो थ्रू करे कि तुम एक्सपेक्टेशन करना बंद कर दो तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऐसे तो हम नहीं कर सकते हर किसी के साथ, ये तो जस्टिस ही नहीं होगी। तो मेरे लिए कृष्ण भगवान एक वो पैरेलल हैं जो कि मुझे इस आध्यात्म की दुनिया और इस सांसारिक दुनिया के बीच में एक ब्रिज की तरह बांधे रखते हैं, ताकि मैं कहीं एक जगह पे फॉल थ्रू ना कर जाऊँ। दोनों को साथ में ले जाने में मेरे को मदद करते हैं और कृष्ण वो हैं मेरे लिए।
अब शाम की बात हुई है तो राम से रिलेटेड बात भी करना चाहेंगे। हमें पता है कि पशु को मारना, उनका शिकार करना गलत होता है, तो श्री राम के पिता राजा दशरथ हिरण का शिकार करने क्यों गए थे? इसके पीछे का तात्पर्य क्या है? काफ़ी लोगों के ये प्रश्न आए हैं।
देखिए, पहली बात तो हमें ये समझना चाहिए कि उन्होंने कभी हिरन का शिकार करा नहीं था, ठीक है ना, वहाँ पर हिरन था। वो अपने मन में ये सोच कर गए थे कि हिरन का शिकार करेंगे, बट अल्टीमेटली क्या हुआ था वो बहुत ज़्यादा अलग है।
दूसरी बात समझने की ये होती है, जब हम अपने शास्त्र पढ़ते हैं, किसी भी कथा को पढ़ते हैं, उससे पहले हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि जो भी हम पढ़ने वाले हैं वो एक धर्म की स्थापना के लिए किया गया है। उस धर्म की स्थापना के लिए किसी ना किसी ने अधर्म भी किया होगा, तभी हम ये बता पाएंगे सही क्या है और गलत क्या है। कुछ कैरेक्टर्स को, कुछ जो इंडिविजुअल्स हैं कथाओं में, उनको कुछ गलत भी करना पड़ेगा ताकि ये डिसाइफर हो सके कि ये करने से ये ये कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। अब आते हैं हम राजा दशरथ के इस वृत्तांत पे, जहाँ पर उन्होंने श्रवण कुमार का, अगर हम इसको वाल्मीकि रामायण में देखें तो श्रवण कुमार का कहीं भी नाम नहीं आता, मुनि के पुत्र का नाम आता है। मुनि के पुत्र का वध उनके हाथों हो गया था। बेसिकली इस पूरी कथा में ये बताया गया कि अगर आपने जैसे मृग का नाम लो, मृग कितनी कितना इंपॉर्टेंट है रामायण में आपने देखा होगा।
जी।
जब मृग का नाम लेते हैं सबसे पहले ना मृग मरीच का आता है, जिसको हम इंग्लिश में मिराज कहते हैं।
जी।
जी। जैसे जैसे हमारी लाइफ में हम आगे बढ़ते जाते हैं, जब हमारे पास एक लक्ष्य नहीं होता हमें बांधने के लिए, हमें ना हर चीज़ में हमारे लिए लक्ष्य एक टेम्प्रेरी सुख बन जाता है। हमें लगता है आज हम अगर आईफोन 14 लेंगे, कल हम 15 लेंगे, फिर 16, 17, 18, हमारा जो लक्ष्य है वो टेम्प्रेरी सुखों से बन जाता है कि आज मैं यहाँ वेकेशन जाऊँगी, वहाँ जाऊँगी। क्यों? क्योंकि ये इतनी ज़्यादा चंचल चीज़ होती है, जैसे कि एक मृग होता है। मृग मरीच का किसको कहते हैं? जब एक मृग पूरे वन में घूमता है पानी देखता हुआ, जब वो थोड़ी दूर देखता है उसको वहाँ पानी दिखता है, जब वो जाता है तो उसको पता चलता है यहाँ पानी नहीं है, थोड़ा सा आगे है। रिफ्रैक्शन की वजह से वो भटकता रहता है। और दूसरी बात, वो जो आपने सुना होगा एक बहुत ही फेमस दोहा है कि कस्तूरी कुंडल बसे मृग धूड़े बन माही। मृग हमेशा चंचलता में ही जीता है, ठीक है। जब राजा दशरथ ये देख रहे थे कि उनको बहुत ज़्यादा उत्सुकता हो गई थी, एक चंचलता हो गई थी उनके अंदर कि मुझे मृग का शिकार करना है, तो उनकी पांच इंद्रियों में से सिर्फ एक इंद्री चल रही थी जो कि थी उनके कान। उनको हर आहट में मृग की आवाज़ सुनाई देने लगी। वो कहने लगे कि पत्ता झड़झड़ा है कहीं पे तो मृग है, डाली कहीं पे हिली तो मृग है। उनके पांचों सेंसेस जो कि पांच तत्व हैं जो हमें बैलेंस रखते हैं, उनमें से उन्होंने सारा बैलेंस छोड़ के बस एक ही सेंसेस पे अपना पूरा फोकस कर दिया था। और उसकी वजह से क्या हुआ, जैसे ही उन्होंने वो आवाज़ सुनी उन्हें लगा मृग आया। उन्होंने अपना शब्द भेदी बाण निकाला और शब्द भेदी बाण भी इसी चीज़ को रिप्रेजेंट करता है कि आप सारा फोकस एक चीज़ पर डाल दो। शब्द भेदी बाण का अर्थ होता है कि जैसे ही सामने शत्रु ना दिखे पर उसकी आवाज़ सुनाई दे तो वो बाण उस आवाज़ को ही फॉलो कर लेता है। तो जब आप इतना ज़्यादा फोकस्ड हो जाते हो कि आप अपने बैलेंस को छोड़ के सिर्फ एक ही इंद्री या किसी एक वासना पर, चाहे वो काम की वासना हो, चाहे वो धन की वासना हो, लोभ की वासना हो, किसी की भी वासना हो, जब आप सारी चीज़ों को छोड़ के जब एक चीज़ पे फोकस हो जाते हैं ना, उसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत डायर होते हैं। ये समझाने की कोशिश करी थी राजा दशरथ ने इस पूरे वृत्तांत में कि जब हम सब कुछ छोड़ देते हैं और हर आहट में अपने टेम्पररी सुख खोजने की वो करते हैं। अब आप बताइए, इतने बड़े राजा, क्या उनको, क्या एक मृग उनका जीविका चलाता?
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता था।
क्या उनका, हाँ, उनके लाइफ में मृग का कोई इंपॉर्टेंस तो था ही नहीं, वो एक क्षणिक सुख ही तो था। मृग एक
और छोटी छोटी कथाओं में बहुत बड़े संदेश देते रहे हैं।
एग्जैक्टली, वो एक बहुत ही क्षणिक सुख था और जब आप क्षणिक सुख पे अपना सब कुछ ही कंसंट्रेट कर दोगे तो उसमें से कुछ भी फलित नहीं हो सकता। फिर उनको ये श्राप मिला था कि वो कभी भी अपने पुत्र को नहीं देख पाएंगे एंड मोमेंट में अपनी लाइफ के, तो कुछ भी अच्छा नहीं होता जब आप वो करते हो। तो राजा दशरथ की जो स्टोरी है वो यही बताती है कि क्षणिक सुख पर फोकस मत करो, मृग की तरह चंचल मत बनो, स्थिर बनो और अपनी सारी इंद्रियों को एक साथ यूज़ करने की कोशिश करो, तभी आप इनके पार जा पाओगे। एक पे फोकस कर दोगे फिर बाकी अनयूज्ड रह जाएंगी, उनकी जर्नी अलग से चलती रहेगी।
प्रिया ने पूछा है कि अक्सर कर सुंदरकांड ही क्यों पढ़ी जाती है और बाकी कोई कांड क्यों नहीं पढ़ा जाता है?
देखिए, ये काफ़ी लोग पूछते हैं बट ऐसा नहीं है, सुंदरकांड के अलावा भी बहुत सारे कांड पढ़े जाते हैं। मैंने पर्सनली देखा है कि जिन कपल्स को एक संतान की बहुत ज़्यादा चाह होती है वो बाल कांड का पाठ करते हैं। जिनको लाइफ में बहुत ज़्यादा विपत्तियां फेस हो, हो रही होती हैं, विपत्तियां फेस वो कर रहे होते हैं, वो किष्किंधा कांड का पाठ करते हैं। जब किसी के पास बहुत ज़्यादा लीगल केसेस होते हैं, कोर्ट कचहरी जेल ये सब होता है, तो वो युद्ध कांड का पाठ करते हैं, लंका कांड भी कहते हैं जिसको, एग्जैक्टली।
लंका कांड भी कहते हैं।
तो उसके बाद सुंदरकांड इसीलिए सबसे ज़्यादा इन सब में फेमस कह सकते हैं, या फिर लोग सबसे ज़्यादा इसको प्रेफर इसलिए करते हैं, क्यों? क्योंकि सुंदरकांड का जो बेसिक प्रिमाइस है ना वो ये है कि एक मुमुक्षु अपने लक्ष्य की ओर कैसे जाता है और उस लक्ष्य के उस उसके स्टार्टिंग पॉइंट और उसके एंड पॉइंट के बीच में कितने ज़्यादा डिफ़िकल्टीज और ऑब्स्टिकल्स आते हैं और वो उसको कैसे फेस करता है। सुंदरकांड में भगवान जो हनुमान जी हैं उनके पास बिल्कुल भी विद्या नहीं होती, वो बिल्कुल नए होते हैं अपने सेक्टर में कि मैं बस नया नया इस चीज़ में एंटर किया हूँ, क्योंकि उन्हें अभी अभी विद्या मिली होती है और जैसे ही उनको मिलती है वो इतने एक्साइटेड हो जाते हैं कि अब मुझे अब मुझे कोई रोक नहीं सकता। जैसे कि हनुमान ते ही परसा कर पुनि कीन प्रणाम, राम काज कीने बिनु मोहे कहाँ विश्राम। वो कहते हैं मैं रुक ही नहीं सकता, मेरे को अपने लक्ष्य की ओर जाना है। सबसे पहला क्या आता है, सुरसा आती है। उसके बाद वो राक्षसी जो छाया पकड़ के पंछियों को पकड़ लेती थी, वो वो नॉर्मल चीज़ें नहीं होती, वो बहुत सारे अलग अलग ऑब्स्टिकल होते हैं जो हम भी अपनी लाइफ में फेस करते हैं। और इसी वजह से मैं सबको बताना चाहूँगी कि मैंने सुंदरकांड की भी एक सीरीज़ निकालने वाली हूँ जिसमें आप सबको सुंदरकांड की जो बेसिक डिटेल्स है ना वो पता चलेंगी और उससे आप अपने डेली जीवन में क्या सीख सकते हो वो पता चलेगा। बट उसके अलावा सुंदरकांड का बेसिक वो यही है कि मनुष्य को हर सेक्टर में कहीं ना कहीं हर पार्ट में अपने लाइफ की हेल्प मिल जाती है, बट अपने लक्ष्य तक पहुंचने तक की हेल्प सिर्फ और सिर्फ उसकी खुद की होती है। जब तक वो खुद को हेल्प नहीं करेगा तब तक वो अपने लक्ष्य तक कभी नहीं पहुंच सकता।
सुंदरकांड से रिलेटेड एक प्रश्न है कि सुरसा के बारे में कुछ बताइए।
सो, जैसे अभी मैंने बताया कि भगवान का जो हर एक सुंदरकांड में चौपाई दोहा होता है वो किसी ना किसी गूढ़ चीज़ को रिप्रेजेंट करता है।
सुरसा ऋषि कश्यप की पत्नी थी और कद्रू के साथ सुरसा के बहुत सारे सर्प पुत्र हुए थे, जिनके हजार हजार फण बताए जाते हैं। तो वहाँ पर सुरसा को देवताओं ने भेजा था हनुमान जी की परीक्षा लेने के लिए। और सबसे फ़ेमस कथा है, क्योंकि जैसी सुंदरकांड शुरू होती है वैसी ये कथा आती है कि सुरसा अपना मुँह बहुत बड़े योजन तक खोल कर हनुमान जी के सामने खड़ी हो जाती है। हनुमान जी कहते हैं कि देखो अभी मत करो, अभी मेरे को अपने प्रभु का काम करने जाना है, मुझे ज़रा बाद में जो भी है हम बाद में देख लेंगे। जैसे ही वो अपना मुंह और खोलती है, हनुमान जी कहते हैं कि अच्छा तुम नहीं मानोगी, वो हनुमान जी और बड़ा रूप रख लेते हैं, वो और बड़ा करती हैं, हनुमान जी और बड़े हो जाते हैं। फिर अचानक से जब ये कंपटीशन चल रहा होता है, हनुमान जी छोटा सा रूप रखकर उनके मुंह में जाके कान के थ्रू निकल जाते हैं और अपना काम करने बढ़ जाते हैं। फिर बाद में सुरसा भी उनको आशीर्वाद देती हैं कि जिस काम के लिए तुम जा रहे हो वो बिल्कुल फलीभूत होगा। अब आप देखो नॉर्मली जैसे हनुमान जी, दूसरी चौपाई होती है ये सुरसा वाली, हनुमान जी अपने लक्ष्य की ओर निकले। हनुमान जी को सबसे पहली बार समुद्र ने बोला कि भैया थोड़ा सा विश्राम कर लो राम काज करने से पहले। उन्होंने कहा नहीं नहीं मैं विश्राम नहीं करूँगा। मतलब कि लोग थोड़ा सा कहते हैं जब आप अपने अल्टीमेट गोल की तरफ जाते हो, ठीक है कल कर लेना, आज से ही क्यों बैठना है, कल एक नया दिन है, नए सवेरे से शुरू करो। तो वो जब हम उसको थोड़ा सा टालते हैं कि नहीं नहीं हम आज से ही करेंगे, आज ही हमारा नया सवेरा है क्योंकि हमारी आंखें अभी खुली है। फिर जब वो आगे बढ़ते हैं तो थोड़ा थोड़ा लोग उनको अंडरमाइन करते हैं, मतलब तुम तो बने ही नहीं हो इस चीज़ के लिए, तुम तो छोटे हो। जितना जितना वो अपने आप को प्रूव करते जाएंगे उतना उतना लोग उन्हें छोटा दिखाते चले जाएंगे, नहीं नहीं तुमसे नहीं होने वाला, इसमें तो बहुत मेहनत लगती है, इसमें बहुत पढ़ाई करनी पड़ती है, स्केड्यूल बनाने पड़ते हैं, तुमसे कैसे हो पाएगा। वो उनको और छोटा दिखाते जाते हैं, वो कहते हैं नहीं नहीं मैं कर लूँगा कर लूँगा। जो ये कॉम्पिटिशन होता है ना, उसके बीच में ये रियलाइज़ करना होता है कि हमारा जो लक्ष्य है वो इनको प्रूफ करना नहीं है, हमारा लक्ष्य हमारे लिए लंका में वेट कर रहा है और वहाँ पे हमें पता करना है कि वो प्रकृति, वो माया प्रकृति, वो मूल प्रकृति कहाँ है और मुझे उसे खोजने जाना है। तो ये एक चीज़, ये इंसिडेंट ये बताता है कि कभी-कभार लोग आते हैं आपकी लाइफ में जो कि आपको अंडरमाइन करेंगे, बोलेंगे कि तुम नहीं योग्य हो ये करने के लिए, तुम्हारा लक्ष्य इनको प्रूव करना नहीं है, तुम्हारा लक्ष्य तुम्हारा इंतज़ार करना है। और बस अपना, अगर ये लोग कह रहे हैं ना तुम नहीं कर सकते, हाँ ठीक है मैं नहीं कर सकता, छोटा सा रूप रखो, अपने काम से काम करो और आगे बढ़ जाओ। तो हनुमान जी इतने ब्यूटीफुली सुंदरकांड में छोटी-छोटी बातें ऐसे बताते हैं जो कि हम डेली लाइफ में अगर उसको इनकलकेट करें तो हमें क्या-क्या नहीं सीखने को मिलेगा।
अति उत्तम। हितेश जी का प्रश्न है कि समुद्र मंथन के टाइम पर शिव जी की अर्धांगिनी कौन थी, माता सती या माता पार्वती?
ओके, तो इसके पीछे काफ़ी सारे फैक्ट्स निकल सकते हैं, पर सबसे इजी फैक्ट जो होता है वो ये है कि भागवतम में अगर आप इस पूरी कथा को पढ़ते हैं तो समुद्र मंथन की कथा में जब असुरों और देवताओं के बीच में जो संग्राम हुआ था उसमें जब अमृत निकला था तो अमृत के पीछे जब सारे देवताओं को चाहिए था, सारे असुरों को चाहिए था कि हमारे पास ये अमृत आ जाए, तो भगवान विष्णु ने अपना मोहिनी अवतार रखा था। उस टाइम पर शंकर भगवान वहाँ पर नहीं थे क्योंकि वो हलाहल विष लेकर वहाँ से चले गए थे। फिर जब उनको पता चला कि विष्णु भगवान ने इतना सुंदर मोहिनी रूप रखा जिसने सबको मोहित कर लिया, तो विष्णु तो शंकर भगवान विष्णु भगवान के धाम स्पेशली अपने गणों के साथ और माता सती के साथ आए थे, वहाँ पर बैठे थे और वहाँ पर उन्होंने उन्हें कहा था कि प्रभु मुझे वो रूप दिखाओ जिसने पूरी दुनिया को मोहित कर दिया। तो एक बहुत छोटा सा ये फैक्ट है कि कथाएं पढ़ना अच्छा लगता है तो छोटी छोटी चीज़ें भी याद रह जाती हैं। सबसे इजी तरीका यही है इसे याद करने का कि शंकर भगवान माता सती के साथ और अपने गणों के साथ उनसे मिलने आए थे और जब भगवान विष्णु ने अपना मोहिनी रूप रखा तो भगवान शंकर उससे मोहित ना होकर, मतलब एक बार उन्होंने देखा वो बहुत ज़्यादा उनके अंदर एनर्जी आई, वो सब की सब जो उनके अंदर चमक थी कि मोहिनी कैसी है, वो कैसे मोह लेती हैं, माया क्या होती है, जब उन्होंने सब समझ लिया, उस वो सब उनकी बॉडी से एग्जिट हुई, जहाँ जहाँ पे वो गिरी वहाँ पे सोना चांदी हो गया और भगवान वापस आके बैठ गए। भगवान विष्णु इतना प्रसन्न होते हैं कि सृष्टि में कोई भी नहीं है जो मेरी माया में फंसा हुआ ना रहे, और तुम ऐसे हो जिसने माया को देखा, उसको एक्सपीरियंस किया और बाहर आके वापस से अपना स्थान ग्रहण कर लिया। तो तुम लिटरली महेश्वर सर्वेश्वर सब कुछ हो। तो ये बड़ी अच्छी सी कथा है।
अच्छा, अंतिम प्रश्न है गणेश जी के संबंध में, कोई ऐसी कथा या वृत्तांत जिसने आपको कुछ बड़ा सिखाया हो?
अच्छा, यूजुअली जब मैं इस कथा जो जो गणेश जी की एक चीज़ जो मुझे बहुत कुछ सिखाती है, वो सुनने में थोड़ी सी हिंसात्मक लगती है क्योंकि ये एपिसोड ही ऐसा है जहाँ पर गणेश जी विष्णु भगवान से, ब्रह्मा जी से, शिव जी से लड़ाई कर रहे होते हैं, जब उनका सर धड़ से अलग होने वाला ही होता है, उससे पहले की बात होती है। बट मैं इस चीज़ को ऐसे देखती हूँ कि गणेश जी तो गणेश जी जो थे वो माया शक्ति से बने थे। माया शक्ति से पूर्ण होने की वजह से उनके अंदर कोई शिव तत्व नहीं था, उनके अंदर बैलेंस नहीं था, क्योंकि हर मनुष्य, हर पशु, हर जीव जंतु सब कोई शिव शक्ति के मिलन से बना हुआ है। जब उनके अंदर शिव तत्व नहीं था तो वो बैलेंस नहीं थे। आपको माया के बारे में तो पता है, मतलब अगर मनुष्य जब से कॉन्शियसनेस शुरू करता है और जब तक उसकी कॉन्शियसनेस खत्म होती है वो यही कहता है भगवान आपकी माया है ना, मैं समझ में आ ही नहीं रही है, माया में क्यों फंसा दिया भगवान। तो माया को तो कोई समझ नहीं पाया, और माया की लय भी होती है ना, वो ऐसी होती है जो किसी के समझ में आ ही नहीं सकती। वो बिल्कुल ना उसमें कोई रिदम होता, ना उसमें कोई ताल होती, वो बस बहती रहती है। तो जब गणेश भगवान माया शक्ति से, माँ की माया शक्ति से बने थे, तो वो इतना आउट ऑफ कंट्रोल थे कि उनको है ना कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मेरे को ऐसा लगता है कि जब हम माया में बहुत ज़्यादा फंस जाएंगे तो हम भी गणेश जी के उस पॉइंट ऑफ उसमें पहुंच जाएंगे पोजीशन में कि हमें भी कुछ समझ में नहीं आएगा। जैसे ब्रह्मा जी के ऊपर प्रहार करने का क्या अर्थ था कि वो किसी चीज़ के ओरिजिन को नहीं समझ पा रहे थे जिनसे ये सृष्टि शुरू हुई। विष्णु जी पे प्रहार करने का क्या मतलब था, वो किसी के संचालन को नहीं समझ पा रहे थे कि चीज़ें वर्क कैसे करती है, मैकेनिज्म क्या होता है। शिव जी पे प्रहार करने का क्या अर्थ था कि उनका त्रिशूल तक तोड़ दिया, कि उनको योग समझ में नहीं आ रहा क्योंकि उनके अंदर लय ही नहीं है, उनके अंदर ताल ही नहीं है। तो जब ये सब हुआ तो मेरे को ये सब सोचने में बहुत मतलब ऐसे प्रेस सा करता है कि जब हम माया में बहुत ज़्यादा लीन हो जाएंगे ना हमें ये समझ में आएगा कि माता पिता कौन है, चीज़ों का ओरिजिन क्या है, ना हमें ये समझ में आ पाएगा कि हमारी हमारा जो जीवन है वो संचालन कितने कितने गूढ़ रूप से हो रहा है कि एक पूरी शक्ति है जो इस ब्रह्मांड को चलाए हुए है, पर हम माया में बहुत ज़्यादा लीन है तो हमें ये समझ में नहीं आने वाला। हम अपने आप को ही अहम ब्रह्मास्मि का एक गलत अर्थ निकाल के अपने आप को ही ब्रह्मा समझने लगेंगे कि हम ही ओरिजिनेटर हैं, हम ही सब कुछ हैं, और फिर योग समझ में नहीं आएगा तो कुछ तो होने ही नहीं वाला। तो एक ये इंसिडेंट पर्टिकुलरली है जो कि मेरे को काफ़ी सीख सिखाता है गणेश जी से रिलेटेड।
हम मनुष्यों के लिए बोला जाता है माया तू बड़ी ठगनी।
<laughs> तो यही एग्जैक्टली यही बात। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे और क्वेश्चंस आप पूछते रहिए, हमें कमेंट करिए, डीएम करिए, हमें मेल करिए, जैसे भी आपको अच्छा लगे। Thank you so much इतने सारे सपोर्ट के साथ, और may the Shakti be with you.